एक समय की बात है एक गाव में एक ब्राहमन रहता था। एक बार किसी परिवर ने उसे अपने यहां ब्राहमन भोज पर बुलाया और दान में उसे एक बकरा दिया। बकरे को पाकर वो बड़ा खुश हुआ और खुशी से अपने घर जाने लगा। रास्ता लंबा और सुनसान था। रास्ते में ब्राहमन के कंधे पर बकरे को देखकर तीन ठग के मन में उस बकरे को चुराने का विचार आया। तीनों ने उसे हथी आने की योजना बना ली। तुन्हें दिखाए नहीं देता। ये कुट्टा नहीं बकरा है। इस पर ठग ने कहा मेरे काम था आपको बताना आगे आपकी मर्जी। थोड़ी दूर चलने के बाद ब्राहमन को दूसरा ठग मिला। उसने ब्राहमन से कहा पंडित जी क्या आप नहीं जानते उच्छकुल क अपने कंधों पर कुट्टा नहीं लादना चाहिए। ब्राहमन ने उसे भी जिड़का दिया और आगे बढ़ गया। थोड़ी और दूर आगे। जाने के बाद ब्राहमन को तीसरा ठग मिला और उसने पूछा पंडित जी इस कुट्टे को पीठ पर लाद के जाने का क्या कारण है। इस बार ब्राहमन के मन में शक आया कि कही उसकी ही आखे तो धोखा नहीं खा रही है। इतने लोग तो जूट नहीं बोल सकते। और उसने रास्ते में थोड़ा आगे जाकर बकरे को अपने कंधे से उतार दिया। अपने घर की ओर आगे बढ़ गया। उसके कर उसकी दावत खाई। तो दोस्तों इस कहानी से यह सीख मिलती है कि कई बार जूट को भी मेजोरिटी में बोलने पर वह सच जैसा मालूम पड़ता है और लोग धोखे का शिकार हो जाते हैं।